नमस्ते इस वीडियो में हम कंडेंसर के बारे में जानेंगे और कंडेंसर के अन्य प्रकारों के बारे में भी जानेंगे तो आईए देखते हैं Compressor से आने वाला Refrigerant एक High Temperature High Pressure Gas होता है ये Gas इन Condenser के पाइपों मेंसे बहता है ये Condenser pipe आपके हवा के संपर्क में होते है तो हवा के संपर्क में आने के कारण Refrigerant अपनी Heat इन पाइपों को देते है और फिर ये Heat हवा में जाती है इस Process में Refrigerant जो Gas form में है वो condense होके liquid बनता है और इसी लिए इसको हम condenser के नाम से जानते है condenser 3 प्रकार की होती है जो आप देख रहे हैं ये condenser को हम rod fin type of condenser कहते है क्योंकि इसके fins rod shape में है उसके अलावा आप ऐसे condenser देखते हैं जो आप double door में देखोगे जिसमें हम condenser plate के अंदर होते है इसको हम plate fin type condenser कहते है ये दो condenser जो मैंने बताए ये natural convection से थंडे होते है मतलब यहाँ पे हवा अपने आप घूमती है और अपने आप घूमती है और heat को बाहर निकालने का काम करती है जो तीसरा condenser है ये forced convection cooling पे काम करता है forced convection का अर्थ ये है कि हम एक fan उसके बाजु में लगाते है ये fan आपके condenser पे हवा फेकती है तो हवा force कर रही है इस condenser पे जिसके कारण condenser थंडा होता है और तो refrigerant हवा को heat देके liquid बन जाता है ये liquid refrigerant बाद में आपके dryer से होके capillary के पास जाता है तो इस वीडियो में हमने देखा कि condenser क्या होता है और condenser का क्या role होता है अगरके अगले वीडियो में हम capillary और evaporator दोनों के बारे में जानेंगे हमारे साथ बने रहिएगा धन्यवाद